गाइज आज के टाइम में अगर हम फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी के पर्सपेक्टिव से स्मार्टफोन के एक्सेसरीज की बात करें तो हमें बहुत तरह की एक्सेसरीज देखने को मिलती है, जैसे कि ट्राइपॉड, लाइटिंग या फिर माइक्रोफोन। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये आती है कि जब हम किसी भी स्मार्टफोन के साथ में माइक्रोफोन को अटैच करना चाहते हैं तो रिसीवर को अटैच करने के लिए हमें कोल्ड शू माउंट नहीं मिलता, या फिर हमें कोई भी ट्राइपॉड के साथ अपने स्मार्टफोन को अटैच करना होता है तो हमें मोबाइल होल्डर लगाना पड़ता है, या फिर और भी बहुत सारी एक्सेसरीज लगानी पड़ती है, या फिर लाइटिंग भी अगर आप अटैच करना चाहते हैं व्लॉगिंग के लिए आपको कोल्ड शू माउंट स्मार्टफोन में नहीं देखने को मिलता। लेकिन गाइज एक ब्रांड ऐसा है जो इस चीज़ का खास ध्यान रख रहा है और इसी चीज़ का सॉल्यूशन भी लेके आया है। तो स्मॉल रिग ब्रांड जो है एक ऐसा ब्रांड है जो बहुत सारे स्मार्टफोन के लिए केजेस बनाते हैं। केजेस में बेसिकली हमें थ्रेड होल्स मिलते हैं, कोल्ड शू माउंट मिलते हैं और इस केज को आप अपने स्मार्टफोन के साथ में अटैच करके वर्सेटाइल तरीके से जो है काम कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको यही एक्सेसरी दिखाने वाला हूँ कि कैसे मैंने इस एक्सेसरी को यूज़ करके वर्सेटाइल तरीके से वीडियो प्रोडक्शन करी, या फिर कैसे आपके बहुत अच्छे से काम आ सकता है अगर आप फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी करते हैं। अब गाइस जो केज मेरे पास है वो है आईफोन 13 प्रो के लिए, जिसको हम डिटेल में आगे देखेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं इस केज के साथ मेरे को स्मॉल रिग ब्रांड ने दो और चीज़ें भेजी हैं, जिसमें हैं दो हैंडल्स। बेसिकली एक राइट साइड कनेक्ट होगा, एक लेफ्ट साइड कनेक्ट होगा, या फिर हम इस तरह से भी कनेक्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे, जैसे भी आप करना चाहें। आपको बहुत सारे थ्रेड होल्स मिलते हैं केज में जहाँ पे आप इसको अटैच कर सकते हैं, और इन हैंडल्स को दिया गया ताकि आप अपने स्मार्टफोन को और भी स्टेबिलिटी के साथ में यूज़ कर पाए और दोनों हाथों से बढ़िया वेट डिस्ट्रीब्यूशन करके अच्छे से वीडियो बना पाए। इन दोनों हैंडल्स के ऊपर हमें जो कोल्ड शू माउंट है वो देखने को मिलता है, जिससे आप बहुत सारी एक्सेसरीज को इन हैंडल्स के ऊपर भी लगा सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे केज की। तो केज हमें मिलता है बहुत ही अच्छी रग्ड बिल्ड क्वालिटी के साथ में, मेटलिक जो है इसकी फिनिश है, और हमें अंदर की तरफ जो है रबड़ की यहाँ पे गैस्केट देखने को मिलते हैं। बेसिकली रबड़ की यहाँ पे फिटिंग देखने को मिलती है। आप गैस्केट कह सकते हैं, फिटिंग कह सकते हैं, जो भी आपको कहना पसंद हो। लेकिन आपको यहाँ पे रबड़ की इसलिए फिटिंग मिलती है कि अगर आप कोई भी अपना एक्सपेंसिव फ़ोन डालते हैं उसके ऊपर कोई भी स्क्रैचेस नहीं आने वाले, बहुत सेफली आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। एंड हमें यहाँ पे बहुत सारे थ्रेड होल मिलते हैं, चाहे बात हो लेफ्ट साइड की तरफ, राइट की तरफ, अप की तरफ, डाउन की तरफ, आपको चारों तरफ थ्रेड होल मिलते हैं। बात करें कोल्ड शू माउंट की, तो एक कोल्ड शू माउंट है ऊपर की तरफ और एक है राइट हैंड साइड की तरफ। तो आप वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों ही सिचुएशन में इस केज को यूज कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस केज को अपने स्मार्टफोन के साथ में अटैच कैसे करना है। यूजली हम जब कोई कवर लगाते हैं तो हम सिंपली उसको इस तरह से चढ़ा देते हैं और वो वापस फिट हो जाता है क्योंकि वो रबड़ का होता है। लेकिन यहाँ पे जो फ्रेम है वो बहुत ही हैवी मेटल का है, तो यहाँ पे हमें एक लॉक का बटन दे रखा है राइट हैंड साइड की तरफ, जिसको आप जैसे ही प्रेस करेंगे ये ऊपर की तरफ से ऐसे ओपन हो जाएगा। फिर आप ऊपर से अपने स्मार्टफोन को स्लाइड इन करके इसके अंदर अपने फ़ोन को डाल सकते हैं और फिर इसको लॉक कर सकते हैं। और जो यहाँ पे जितने भी कैमरा के होल्स हैं, जितने भी आपको यहाँ पे बटन्स के होल्स मिलते हैं, वो आपको बहुत एक्यूरेट मिलते हैं, चाहे बात हो स्पीकर ग्रिल की या फिर कैमरा के कटआउट्स की या फिर ओवरऑल फिटिंग की, आपको बहुत ही प्रिसाइज फिटिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। और आप गाइस जब इस केज को अपने स्मार्टफोन के साथ में लगाएंगे तो आपकी जो हैंड में ग्रिप है वो भी काफ़ी अच्छी हो जाती है आपके स्मार्टफोन के साथ में, और आपको ओवरऑल एक हैवी आप कह सकते हैं Cinematography सेटअप का भी फील आएगा। अभी जो हैंडल्स है इसको हम बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं, यानी कि हमें चारों तरफ केज के जो है थ्रेड होल्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर मेरे को यहाँ पे अटैच करना है मैं यहाँ पे अटैच कर सकता हूँ, मेरे को यहाँ पे अटैच करना है मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। मल्टीपल वे में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। दो हैंडल्स हैं, अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब मैं गाइज आपको एक तो प्रैक्टिकली इसको यूज़ करके दिखाता हूँ और आपको वीडियो सैम्पल्स भी दिखाता हूँ कि अगर मैंने इस केज को यूज़ किया तो कितनी स्टेबिलिटी के साथ में मैं वीडियो बना पाया या फिर मेरे को कितना जो है कंफर्टेबल लगा जब मैंने इस केज को अपने स्मार्टफोन के साथ में यूज़ किया। बात करें परफॉर्मेंस की तो आप देख सकते हैं इस वीडियो शॉट में अगर मैंने कोई भी मूवमेंट करी है तो काफ़ी हद तक हैंड हेल्ड जितना प्रिसाइज कर सकते हैं उतनी ही आई है। मतलब एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ स्टेबलाइजेशन आ जाती है अगर हम इस तरह से दोनों हैंडल के साथ में शूट करते हैं या फिर हम बहुत ही प्रिसाइज वे में किसी भी इस तरह की केज को यूज़ करके वीडियोस को शूट करते हैं, तो डेफिनेटली ये हेल्प करता है स्टेबलाइजेशन करने में। तो ओवरऑल गाइज अगर आपको अपने स्मार्टफोन के लिए एक ऐसा केज चाहिए जहां पे आप बहुत तरह की एक्सेसरीज को अटैच कर पाए, जैसे कि माइक्रोफोन हो गया, लाइटिंग हो गई, या फिर आप कोई और एक्सेसरी कोल्ड शू माउंट वाली अटैच करना चाहते हैं, ट्राइपॉड के ऊपर डायरेक्टली अटैच करना चाहते हैं बेस प्लेट को लगा के, तो आप डेफिनेटली इस तरह के केज को यूज़ करके आप बहुत वर्सेटाइल तरीके से अपने स्मार्टफोन के कैमरा से हाई एंड प्रोडक्शन कर सकते हैं या फिर उसको और भी एक्सपेंड कर सकते हैं। इस केज को बाय करने के लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं आपके स्मार्टफोन का अवेलेबल है या फिर नहीं है। I hope आपको इस वीडियो से बहुत बेटर आइडिया हो गया होगा कि आप किस तरह से सिनेमेटोग्राफी को एक्सपेंड कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन से ही आजकल इस तरह की एक्सेसरीज को लगा के। ओके गाइस, तो ये वीडियो होती है यहाँ पे खत्म एंड आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।